चनावी महासभा के महासंग्रा में दन्यूज इंडिया की टीम ने गुना जनपत के तरफगंच तहसील अंतरगत पढ़ने वाले बन गाउं के मजरे कंचनपुर में अपकी पार किसकी सरकार 2019 में कुर्सी किसकी का कवरेज किया साथ ही साथ किसानों की समस्याओं को भी किसान तबके के लोग खड़े हुए हैं ये आज अपनी समस्याओं को वताएंगे और साथ ही साथ जनता जनारदर होती है सन 2019 की चुनाव की महासभा में वो किसको ओट देना पसंद करती है और किसकी सरकार चाहिती है एक ग्रामीडों से एक राय लेते हैं जादो में नाम में हैं हम सरकार के काम से तो संतुष्ठ हैं लेकिन जो छुटा जनवर घूम रहे हैं ये बहुत बड़ी समस्या है इससे निजाद चाहते हैं आपका भी सईयोग जो है सरवो परी है अगर यहां पर जो है छुटा जनवर घूम रहे हैं तो इसकी सूचना आप डायल हंड़ेट को दीजिए या थाने पर संपर्क करिए नहीं पर दिया जाता है लेकिन वह कोई उसका उपाय नहीं वह कार्णी हो दिया ऐसा कुछ करके बताते हैं यह सा करेंगे लेकिन इसा हो नहीं कर जाए उनको भी रोजगार मिल जाए उनका गोबर उनकी खाथ जो बने जा दूद मिले उससे आगे जा सकता है लेकिन इस तरह चुट्टा छोड़ने से लोगों के किये हुए काम पर पानी फिर जाता है तो आपको क्या लगता है कि नरेंद्रोधी की सरकार काम अच कर रहे लेकिन धरातल पर नहीं क्यों मीडिया में ज्यादा अच्छा कर रही है धरातल पर काम जैसे कि हमारे गाओं में 70-72 साल होगे आजाद होने को लेकिन अभी आपका नम अच्छा आप क्या कहना चाहते जो सरकार आज हमारी वरतमान में है वह सरकार अच्छा काम कर रह लेकिन अब गुरू बच्छरु वाला इकसरी बेवस्था हुए क्या चाहते हैं कि सरकार जो आज प्रिजन टाइम में है वो सरकार अच्छा काम कर रही है कि आप इस सरकार को बदलना चाहते हैं अच्छा तो कहने का मतलब है यहां आपके कोई गोस्था कोन बेश्य में हैं सरकार जो आज वरतमान स्थित्प में है यह सरकार ठीक काम कर रही है या आपकी इससे अपेच्छाए क्या है ठीक कर रही हो यहां कर रहे हो किसकी सरकार चाहते हैं यह तो मुखमंत्री की बात होगी चलिए अच्छा एक चीज़े बताइए कि नरेंद्रमूदी की सरकार आज प्रजेंट टाइम में कितने लोग नरेंद्रमूदी जी को चाहते हैं अच्छा यहां पर मैंने जो जनता की राय ली है उससे यही पता चला है कि आज की जो सरकार नरेंद्रमूदी जी की चल लही है यहां पर किसी ने भी सीज़ पर हाथ नहीं उठाया यह लोग इस सरकार को बदल के दूसरी सरकार को चाहते हैं दीनीज इंडिया के लिए मैं अमित महास्रे वास्तों